नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है technical Subodh ji YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप किस तरह से अपने मोबाइल फ़ोन में आधार कार्ड को डाउनलोड करेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पे हम आपको बताएंगे पूरा क्लियर कि आप किस तरह से अपने मोबाइल फ़ोन में आधार कार्ड को डाउनलोड करेंगे। दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है कि आपका आधार कार्ड ओरिजिनल वाला जो घर पे छूट जाता है और कहीं आप बाहर में जा रहे हैं तो वहाँ पे आपको बहुत सारा परेशानी होता है। तो दोस्तों, अब आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, आप अपने मोबाइल फ़ोन में आधार कार्ड डाउनलोड कर लेंगे और सारे काम आप यहाँ से कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम आपको बताते हैं किस तरह से अपने मोबाइल फ़ोन में आधार कार्ड को डाउनलोड करना है। उसके लिए दोस्तों आपको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा प्ले स्टोर से, जिसका नाम है एम आधार। तो आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, बहुत आसान तरीका से प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगा। तो हमने इसको पहले से डाउनलोड करके रखा है, तो चलिए हम इसको ओपन कर लेते हैं। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर ओपन कीजिएगा तो यहाँ पे लिखिएगा आधार और यहाँ पे कुछ जो है ओपन होगा और यहाँ पे आपको स्किप करना है, I accept कर देना है। तो एक्सेप्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको लैंग्वेज पूछेगा, हिंदी इंग्लिश जो भी आपके पास है वो आपको भाषा चुन लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपनी mobile number डाल देना है, जो भी आपके पास फ़ोन नंबर है वो आपको यहाँ पे डाल देना है। फ़ोन नंबर डालने के बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों आपके mobile number पे एक ओटीपी कोड आएगा, तो आपको ओटीपी कोड जो भी आएगा आप उसको यहाँ पे फिल कर देंगे। तो जो भी आपके फ़ोन में ओटीपी कोड आएगा उसको डाल के आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। तो चलिए हम अपना ओटीपी कोड डाल के सबमिट कर देते हैं। तो यहाँ पे ओटीपी कोड डालने डालने के बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट कर देना। जैसे आप यहाँ पे नेक्स्ट करते हैं उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन मिला है। आपको यहाँ पे मिला है आधार कार्ड डाउनलोड, उसके बाद आधार कार्ड रिप्रिंट है। तो हम यहाँ पे आपको बताएंगे मोबाइल में रस मोबाइल में आधार कार्ड डाउनलोड करने का। तो उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे लिखा हुआ है रजिस्टर माई आधार, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक कोड रख लेना है जो चार डिजिट का फोर डिजिट का होना ज़रूरी है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है, फिर से फोर अंक का आपको यहाँ से कोड देना है। तो यहाँ पे चार अंक का कोड देने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे, जो भी आपका आधार कार्ड नंबर है वो आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपको फिर से नेक्स्ट कर देना है। जैसे आप यहाँ पे नेक्स्ट कीजिएगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक और पेज आएगा, यहाँ पे पेज आएगा, आप देख लीजिएगा इस तरह से पेज है। तो यहाँ पे ओटीपी फिर से आपको मिलेगा, तो ओटीपी फिर से आपको यहाँ पे डाल देना है। ओटीपी कोड डालने के बाद आपको फिर से यहाँ पे वेरीफाई कर लेना।
दोस्तों यहाँ पे जो भी कोड ओटीपी आपको आएगा वो 30 सेकेंड के अंदर ही डालना पड़ता है। यदि आप यहाँ पे लेट करते हैं तो आपको यहाँ पे रिसेंड यानी फिर से दोबारा ओटीपी कोड आपको बुलाना पड़ेगा यानी लाना पड़ेगा फिर से रिसेंड पे क्लिक करके। तो जो भी दो बार आपको ओटीपी कोड आएगा दोनों 30 सेकेंड के अंदर ही आपको डालना पड़ता है, तभी आपका यहाँ पे ओटीपी काम करेगा, वरना आपको इनवैलिड बताएगा। तो ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं मेरा आधार कार्ड यहाँ से डाउनलोड हो गया। इस तरह से यहाँ पे आपको फ़ोटो दिखेगा, उसके बाद आप इस तरह से डाउनलोड कर लीजिएगा। इसको आगे का और पीछे का दोनों आधार कार्ड यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा। तो आप इस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में बहुत आसान तरीक़ा से।